सम्राट अशोक के बहुत से शिलालेखों पर प्राय एक चक्र या पहिया बना हुआ है, इसे अशोक चक्र कहते हैं। यह चक्र धर्म चक्र का प्रतीक है। उदाहरण के लिए सारनाथ स्थित सिंह चतुर्मुख लोयन कैपिटल एवं अशोक स्तंभ पर अशोक चक्र विद्यमान है। भारत के राष्ट्रीय ध्वज में अशोक चक्र को स्थान दिया गया है। अशोक चक्र को कर्तव्य का पहिया भी कहा जाता है। ये चौबीस तिलियाँ मनुष्य के चौबीस गुणों को दर्शाती है। दूसरे शब्दों में इन्हें मनुष्य के लिए बनाए गए चौबीस धर्म मार्ग भी कहा जा सकता है। अशोक चक्र में बताए गए सभी धर्म मार्ग किसी भी देश को उन्नति के पथ पर पहुंचा देंगे। शायद यही कारण है कि हमारे राष्ट्र ध्वज के निर्माताओं ने जब इसका अंतिम रूप फाइनल किया तो उन्होंने झंडे के बीच में चरखे को हटाकर इस अशोक चक्र को रखा था। आइए अब अशोक चक्र में दी गई सभी तिल्लियों का मतलब चक्र के क्रम अनुसार जानते हैं। पहली तिल्ली संयम संयमित जीवन जीने की प्रेरणा देती है। दूसरी तिल्ली आरोग्य, निरोगी जीवन जीने के लिए प्रेरित करती है। तीसरी तिल्ली शांति, देश में शांति व्यवस्था कायम रखने की सलाह। चौथी तिल्ली त्याग, देश एवं समाज के लिए त्याग की भावना का विकास। पांचवी तिल्ली शील, व्यक्तिगत स्वभाव में शीलता की शिक्षा। छठी तिल्ली सेवा, देश एवं समाज की सेवा की शिक्षा। सातवीं तिल्ली क्षमा, मनुष्य एवं प्राणियों के प्रति क्षमा की भावना। आठवीं तिल्ली प्रेम, देश एवं समाज के प्रति प्रेम की भावना। नौवीं तिल्ली मैत्री, समाज में मैत्री की भावना। दसवीं तिल्ली बंधुत्व, देश प्रेम एवं बंधुत्व को बढ़ावा देना। ग्यारहवीं तिल्ली संगठन, राष्ट्र की एकता और अखंडता को मजबूत रखना। बारहवीं तिल्ली कल्याण, देश व समाज के लिए कल्याणकारी कार्यों में भाग लेना। तेरहवीं तिल्ली समृद्धि, देश एवं समाज की समृद्धि में योगदान देना। चौदहवीं तिल्ली उद्योग, देश की औद्योगिक प्रगति में सहायता करना। पंद्रहवीं तिल्ली सुरक्षा, देश की सुरक्षा के लिए सदैव तैयार रहना। सोलहवीं तिल्ली नियम, निजी जिंदगी में नियम संयम से बर्ताव करना। सत्रहवीं तिल्ली समानता, समतामूलक समाज की स्थापना करना। अठारहवीं तिल्ली अर्थ, धन का सदुपयोग करना। उन्नीसवीं तिल्ली नीति, देश की नीति के प्रति निष्ठा रखना। बीसवीं तिल्ली न्याय, सभी के लिए न्याय की बात करना। इक्कीसवीं तिल्ली सहकार्य, आपस में मिलजुल कर कार्य करना। बाईसवीं तिल्ली कर्तव्य, अपने कर्तव्यों का ईमानदारी से पालन करना। तेईसवीं तिल्ली अधिकार, अधिकारों का दुरुपयोग न करना। चौबीसवीं तिल्ली बुद्धिमत्ता, देश की समृद्धि के लिए स्वयं का बौद्धिक विकास करना। तो इस प्रकार आपने सुना कि अशोक चक्र में दी गई हर एक तिल्ली का अपना मतलब है। सभी तिल्लियां सम्मिलित रूप से देश और समाज के चहुमुखी विकास की बात करती हैं।
ये तिल्लियाँ सभी देशवासियों को उनके अधिकारों और कर्तव्यों के बारे में स्पष्ट संदेश देने के साथ साथ यह भी बताती है कि हमें अपने रंग, रूप, जाति और धर्म के अंतरों को भुलाकर पूरे देश को एकता के धागे में पिरोकर देश को समृद्धि के शिखर तक ले जाने के लिए सतत प्रयास करते रहना चाहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।